नमस्कार, जय महामाई, जय माता दी। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। आप देख रहे हैं ज्योतिष जरा हटके स्पेशल नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि महा स्पेशल एपिसोड है ये। बताऊंगा मैं कि कैसे बिना किसी ब्राह्मण को घर पर बुलाए। देखिए, हम सब महामारी से जूझ रहे हैं तो हर कोई अपने अपने घरों में कैद है और आप लोगों से अनुरोध भी है कि आप लोग कोई ब्राह्मण किसी भी घर से पंडित जी को मत बुलाइए। यह हमारे ब्राह्मणों को भी समझना होगा कि वो बिल्कुल किसी के भी घर पर ना जाएं। ये इसलिए हम कह रहे हैं जिससे आप सुरक्षा में सहयोग करें, ये पूरी तरह सुरक्षा में सहयोग करें आप लोग। जानकारी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा एक ख़ास तौर पर कि कैसे घर बैठे बिना किसी ब्राह्मण के अपने आप कलश स्थापना आप लोग कर सकते हैं। नीचे और ऊपर देख लीजिएगा आप लोग, घट स्थापना का मुहूर्त चल रहा है, कितने बजे से कितने बजे तक आप लोग घट स्थापना करें, किस तरह से घट स्थापना करें वो मैं बता दे रहा हूँ। शायद आप अपने घरों पर कलश रखे हों, पुराने कलश मिट्टी के, पीतल के, स्टील के, जिसमें जैसे भी हो। नहीं है तो कोई बात नहीं है, क्योंकि बाजार तो बंद है तो कलश कहाँ से लाएं, कोई आवश्यकता नहीं है। जो आपके पास विद्यमान है वैसे तो मिल जाएगा, शायद दुकानें जो किराने की खुली होती हैं वो लोग रखते हैं नवरात्रि की कुछ सामग्रियाँ, मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं मिले तो घर में जो भी उपस्थित आपके पास लोटा आदि है वो आप ले लीजिए। प्रातः काल की वेला हो, सूर्योदय के बाद 11 बजे तक कलश स्थापना का समय है, मुहूर्त है। आपके शहर में सूर्योदय का समय देख लीजिएगा, शाम पाँच बज के छप्पन मिनट तक ही प्रतिपदा है, लेकिन हमें 11 बजे से पहले पहले कलश स्थापना कर लेना है। अपने घर का पूर्वी हिस्सा, पूरब दिशा का हिस्सा, गंगा जल, गाय का गोबर, जो भी आपको सर्वसुलभ हो उससे थोड़ा सा साफ सफाई कर लीजिएगा, वहाँ पर शुद्धता रहे। थोड़ी देर के लिए अगर बाहर कहीं आप निकल सकें आम के पत्ते लाने तो निकलिए, वैसे तो कोई बहुत नितांत अनिवार्यता इसकी भी नहीं है। बाहर निकलना जितना हो सके अवॉइड करिए।
आम का पत्ता चलिए नहीं मिलता है तो उस लोटे के ऊपर जो कटोरी या कटोरा कोई आ जाए, आकार उतना बड़ा कटोरी या कटोरा का लेकर उसमें हल्दी से रंगे हुए चावल जिन्हें अक्षत कहते हैं वो भर दीजिएगा और उसी कटोरे पर नारियल रखना है, लाल कपड़े में लपेटकर। लोटे में जल भरकर उसके अंदर कुछ सामग्रियां मैं डलवा देता हूं, वो आप नोट कर लीजिएगा। स्क्रीन पर भी चल रहा होगा, वहां से भी नोट कर लें आप। सुपारी, सिक्का, हल्दी से रंगे हुए चावल, पार्क वाली घास, दूर्वा, लौंग और इलायची, कोई आभूषण, बिछिया, बाली, नथनी, सोना या चांदी का अपनी क्षमता है। थोड़ी सी साबुत हल्दी, काले तिल पितरों को समर्पित, एक कपूर की टिकिया, चार छः काली मिर्च, थोड़ा सा तेज पत्ता। अंदर रखकर देखिए, आपको संस्कृत के श्लोक तो नहीं आते होंगे, आते हैं तो सोने पे सुहागा, नहीं आते हैं तो मैं सबसे आसान तरीका बता रहा हूं, सर्वसुलभ। श्लोक शुद्धता से ना पढ़ पाए तो उसका भय अलग, शब्द ही ब्रह्म होते हैं। तो बिल्कुल आप आसानी से जो कर लें वो मैं करवा रहा हूं। पानी सब भर करके लोटे में, बगल में नारियल लाल कपड़े से लपेट कर कलावा से बांध दीजिएगा, थाली में रख दीजिए। कलश स्थापना कैसे करें हम वो बता रहे हैं आपको। लोटे में जितनी सामग्रियां हमने बताया सब डाल दिया। नीचे हल्दी चावल रोली से एक त्रिभुज नीचे और एक त्रिभुज ऊपर शक्ति का यंत्र बनाकर हल्दी, आटा और जो है अबीर ले लीजिए, घरों में होगा, थोड़ा सा बनाकर शक्ति टाइप में और उस पे रख दीजिए। कुछ लोग नीचे सतनाजा रोप देते हैं, बालू में जौ और सात प्रकार के अनाज बो देते हैं। मुख्य रूप से जौ बोया जाता है। इसका भी प्रयोग हमने बताया है, तो वो भी कर सकते हैं आप। ना करना चाहें तो शक्ति वाला ये यंत्र बना लीजिए, एक ऊपर मुंह का त्रिभुज और एक नीचे मुंह का त्रिभुज, स्क्रीन पे भी देख सकते हैं आप। शक्ति वाला वो त्रिभुज बना लीजिएगा और उस पर इस कलश को, इस लोटे को रख दीजिए। उसके ऊपर चावल, हल्दी रंगे हुए चावल से भरा कटोरा उस लोटे के मुंह पर और उसके ऊपर कपड़े में लगा हुआ नारियल। ये भैया आपका कलश स्थापित हो गया। अखंड दीप भी आप त्रिभुज बना करके उसमें रख सकते हैं, शक्ति का ये यंत्र है। अखंड दीप जलाना है तो अखंड रख दीजिए, नहीं तो पूजा के समय जलाना है। दुर्गा सप्तशती की पुस्तक लाल कपड़े में बांध कर वो भी पूजा स्थान पर रख दीजिए। और जो भी आपके पास चीजें हों, पंचोपचार षोडशोपचार पूजा, पंच उपचार माने पांच चीजें जिसमें आप माँ दुर्गा को अर्पित करें, और सोलह वो सामग्रियां जो माँ दुर्गा को आप अर्पित करें, वो एक एक करके माँ को चढ़ा दीजिएगा और उसके बाद सप्तशती का पाठ कर लीजिए। पाठ में क्या करना है, देवी कवचम, अर्गला, कीलक, कुंजिका भी कर लीजिए, सप्तश्लोकी भी कर लीजिए, जो भी कर सकते हैं, अपनी अपनी जो समय की उपलब्धता है उसके हिसाब से कर लीजिएगा। धूप दीप अगियार दिखा दीजिएगा, उपचार जो चढ़ाएंगे उसमें प्रसाद भी रहेगा ही। हो गया पूजा। शाम को भी अपना ऐसे ही बैठ करके पाठ करिए। अब सुबह कुछ न कुछ अर्पित किया करिए, अंत में आरती जरूर करिएगा। ग्यारह बजे सुबह से पहले पहले कर लीजिए, बहुत आसानी से, किसी को बुलाने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल बुलाने की आवश्यकता नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं। चलिए, thank you so much, बहुत बहुत आभार आप लोगों से व्यक्त करते हैं। आप लोगों का प्यार यूं ही हमारे साथ बना रहे, शुभता बनी रहे, माँ दुर्गा यूं ही आप लोगों के जीवन में शुभता देती रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, हर किसी को बताइए कि घर पर किस तरह से उसको कलश स्थापना करना है, किसी ब्राह्मण को बुलाने की, पंडित जी को बुलाने की आवश्यकता नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।